नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Ankit Inspires India पर। मैं हूं ankit avasthi, आप हैं मेरे साथ में एक पड़ोसी की फिरकी लेने के लिए, लेकिन तसल्ली से लीजिएगा क्योंकि इनके कहने और करने में इतना अंतर है कि लोग इनको कई बार तो ये समझने लगते हैं कि ये वाकई में कंट्री है या एंटरटेनमेंट की जिम्मेदारी इन्होंने अपने ऊपर ले रखी है। आज ये बात मैं क्यों बता रहा हूं, इसके पीछे का बड़ा कारण है। अक्सर आपने pakistan को जब भी फ्रस्ट्रेट होते हुए सुना होगा तब एक बात सुनी होगी, इनके नेता निकल के बाहर आ जाते हैं और कहने लगते हैं कि हमने परमाणु बम कोई दिखाने के लिए थोड़ी रखा है। तो भाई साहब अमेरिका को यह बात समझ में आ गई कि यार परमाणु बम तो नहीं, लेकिन इनके पास वाकई में कुछ तो वेपन होंगे ना, और कुछ वेपन हैं तो इन्होंने वाकई में उनको कोई दिखाने के लिए थोड़ी रखा है। हर बार संसद के अंदर कोई ना कोई पार्लियामेंट के अंदर सांसद निकल के आता है और डायलॉग मार के चला जाता है। अमेरिका को समझ में आ गया, ये कहना चाहते हैं कि प्रभु इनको तो कोई खरीदो। तो अमेरिका ने शायद खरीदारी ऐसी शुरू करी कि pakistan कर्जा उतारने के चक्कर में यही भूल गया कि उसकी वास्तविकता में पॉलिसी क्या थी। अब ये क्या घटना है, आइए इसका विस्तार पूर्वक एनालिसिस करेंगे, बराबर तरीके से समझेंगे कि pakistan की कथनी और करनी में कितना अंतर है। और जो लोग ये मानते हैं कि pakistan दुनिया के अंदर वो देश है जो मुसलमानों के हितों की बात करता है, भैया उसके हालत इतने खराब हैं कि वो खुद का हित कर ले तब जाके कोई दूसरे का हित कर पाएगा। चाहिए बातें बताते हैं आपको। आपको याद है कुछ दिनों पहले हमने एक सेशन किया था जिसमें मैंने बताया था कि हमास के एजेंडे में कश्मीर आ गया है। कश्मीर आ गया का मतलब क्या है? हमास वाले अब तक तो खुद की लड़ाई लड़ रहे थे, लेकिन अभी अचानक उन्होंने pakistan के एक नेता के साथ मिलकर कहा कि कश्मीर विषय पर भी हमको साथ होना चाहिए। बस पाकिस्तानियों की एकदम बाँछें खिल गई, लेकिन अमेरिका उधर से बैठ के इनकी नसें दबा दिया और कहा कि सुनो बेटा, तुम लोग पहले से ही कर्जे में चल रहे हो, तुमको अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर बोलने का कॉपीराइट छीन लिया गया है। ऐसी स्थिति में pakistan फिर आया बाहर निकल के, सर जी सर जी हमने तो इजराइल के लिए बहुत ज्यादा सख्तियां बरती हुई हैं। तो बोले वैसे इजराइल तुम्हें पसंद भी नहीं करता है, तुमने क्या सख्ती बरती है? बोले सर जी हमने अपने पासपोर्ट पे लिखा हुआ है दुनिया के हर दोस्त हर देश में वैलिड है, केवल इजराइल को छोड़कर। हम इजराइल को एक कंट्री के रूप में जानते नहीं, मानते नहीं। बोले चलो कोई बात नहीं, पाकिस्तानी लोगों तुम्हारा ये मजाक समझ में आता है हमें, क्योंकि तुम्हारी स्थितियां ऐसी हैं कि तुम्हें कुल मिलाकर के ऐसी स्थिति करनी है जिससे अपने यहां पर इमेज बरकरार रह जाए कि तुम मुसलमानों के हितैषी हो और अमेरिका के साथ कर्जा लेकर तुम्हारी सरकारें चलती रहें। हमने ये सारी बातें आपको बता दी।
अचानक आज एक रिपोर्ट निकल के आती है, और रिपोर्ट क्या निकल के आती है, वो वाला जो एक पाकिस्तानी वीडियो काफी वायरल होता है ना, जज्बात बदल गए, भाव बदल गए, कुछ वैसी फीलिंग आ रही है pakistan को देख करके। भाई जो देश इजराइल को मान्यता ना देता हो, जो हमास के लीडर से मिलकर कहता हो कि कश्मीर के मुद्दे पर हमारा साथ दो, उसके लिए रिपोर्ट निकल के आती है और कहा जाता है कि pakistan israel को 155 एमएम के शेल, शेल का मतलब वो वाले मोबाइल के सेल नहीं है यहाँ पे, यहां पर हो रही है मिसाइलों के जो वेपन के अंदर डलने वाले जो गोले हैं ना, वो बेच रहा है। दिमाग खराब, बोले यार ये कैसे बेच सकता है भाई, इजराइल को तो मान्यता ही नहीं देता, इसको पता नहीं है क्या इसके सारे दुश्मन हो जाएंगे देश जितने भी मित्र हैं। भाई ये सबके सामने कटोरा लेके बैठ लिया, जब कोई नहीं आया इसने कहा देखो सबके समय पर जब खराब समय आता है कुछ ना कुछ बिकता है, हमारे वेपन क्या काम आएंगे। एक तरफ चाइना बैठा है, एक तरफ इंडिया बैठा है, दोनों के सामने नहीं चल पाएगी। दूसरी तरफ तालिबानी है जिनके सामने बोलकर अमेरिका पछताया था। ऐसी स्थिति में बढ़िया वेपन ही बेच लो। तो ये वेपन बेचने में लगा हुआ है। अब आपका दिमाग एकदम बना जाएगा, इजराइल को बेच रहा है, नहीं नहीं सर जच नहीं रहा है, जच नहीं रहा है तो आज का सेशन समझो, मजा आएगा, सारी बातें बताएंगे। इनको शेल कहते हैं, ये मिसाइलों के गोले हैं, जैसे गोली होती है ना ऐसी तरह तरह की गोली छोटी होती है, अब मिसाइल से अगर दागोगे तो गोले दागोगे, इनको अंग्रेजी में शेल कहा जाता है। चलो साहब तो इस बारे में विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको एक जरूरी काम की बात बता देते हैं। और काम की बात क्या है? नौकरी की बात। नौकरी की बात क्या है? यदि आप चाहते हैं एक हाई पेइंग जॉब, यानी कि पढ़ करके नौकरी मिले, ये सब चाहते हैं, लेकिन पढ़ने में कन्वेंशनल एजुकेशन के साथ साथ यदि आपको यह पता चले कि आपको कोई स्किल सिखाई जाए प्रॉपर तरीके से और फिर पैकेजेस आपके लंबे चौड़े लगने लग जाएं, तो उनमें से एक स्किल से बनने वाला जॉब है डेटा साइंटिस्ट का जॉब। अब ये डेटा साइंटिस्ट, data analyst की जॉब की कहां कहां डिमांड होती है, तो आप ये देखिए, एप्पल, सैमसंग, अमेजन, फ्लिपकार्ट जैसे जितने भी बड़े जितने भी बड़े मतलब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं, इन सब में डेटा साइंटिस्ट और data analyst की जरूरत होती है। अगर आप गूगल पर जाकर ढूंढें नौकरी डॉट कॉम पर कि लगभग डेटा साइंटिस्ट की कितनी नौकरियां हैं, तो लगभग एक लाख बाईस हजार से अधिक पद डेटा साइंटिस्ट के उपलब्ध हैं मार्केट में। ऐसी स्थिति में इसकी तैयारी और पढ़ाई कहां से होती है? पढ़ाई कराता है कोडिंग इन्वेडर। कोडिंग इन्वेडर एक ऑनलाइन समझ लीजिए कि एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है जो बच्चों को डेटा साइंटिस्ट बनाता है पढ़ा करके। कैसे पढ़ाता है, कैसे सिखाता है, 93% परसेंट लोगों को अपने यहां से प्लेसमेंट दिलाता है, क्योंकि इसने 300 से ज्यादा कंपनियों के साथ तो खुद ने पार्टनरशिप की हुई है। इनके यहां से पढ़े हुए बच्चों को लगभग 36 लाख प्रति एनम का पैकेज मिलता है, क्योंकि साढ़े छह महीने तक ये लोगों को केवल स्किल सिखाता है। स्किल सीख के बहुत सारे लोगों ने काफी अच्छे अच्छे जॉब प्राप्त किए हैं, क्योंकि इनका मानना है कि इनके पास इस स्किल को सिखाने के लिए टॉप कंपनी से ट्रेनर्स आते हैं।
ऐसा क्या सिखाते हैं ये? ये अपनी ट्रेनिंग में 30 से अधिक प्रोजेक्ट और बिजनेस केसेस सिखाते हैं, 1500 से ज्यादा असाइनमेंट सॉल्व करवाते हैं, वीकली दो लाइव सेशन कराते हैं। सर मेरा टेक्निकल बैकग्राउंड नहीं है, मैं ऑनलाइन सेक्टर से नहीं हूं, मैं सॉफ्टवेयर का नहीं हूं, तो भी सीख सकता हूं क्या? बिल्कुल, आप ऐसे व्यक्ति भी हैं तो भी आप इनके साथ पढ़कर सीख सकते हैं। करना क्या होगा, लिंक कमेंट बॉक्स में दिया गया है, वहां जाकर क्लिक करिए और जाकर अपना सेशन बुक कर लीजिए। सर लिंक पर क्लिक करके Ankit Inspires India से हमें कोई फायदा मिल सकता है क्या? मिल सकता है। अगर आप Ankit inspire India thirty A I I thirty code use करते हैं तो आपको कोर्स में तीस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा फीस के अंदर, लेकिन शुरुआती एक सौ पचास candidates को ही यह उपलब्ध होगा। यह दिवाली के अवसर पर लाया गया एक स्पेशल उपहार है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। साथियों, कुछ दिनों पुरानी बातें याद कराते हैं। क्या आपको पता है यूक्रेन के मामले में हमने pakistan की एक बार ऐसे ही पोल खोली थी और यह बताया था कि यूक्रेन को भी pakistan के द्वारा वेपन भेजे गए हैं। आप चाहो तो हमारे कुछ पुराने वीडियोस, 15 मार्च 2023 को हमने एक वीडियो किया था, तब हम मूछ वाले हुआ करते थे, आप जाकर देख सकते हैं। चलिए ठीक है, उसके पीछे राज निकल के आया और पता चला कि अमेरिका आईएमएफ के लोन के बदले pakistan से वेपन्स को मांग रहा है कि तुम्हें अगर अपने वेपन को बेचना है तो बेच दो, बदले में मैं तुम्हें आईएमएफ से लोन दिलवा दूंगा। आईएमएफ का मानना है कि pakistan को लगभग 25 बिलियन डॉलर की आवश्यकता है अगर उसे वाकई में सरवाइव करना है तो। ऐसी स्थिति में लोन के लिए यह बिल्कुल मरा जा रहा है। पहले यूक्रेन के पास वेपन भिजवाए, इस पर हमने खूब सेशन किए थे, उम्मीद है आप सबको याद होगा। Pakistan supplies weapons to Ukraine as West loses purse string of four aid. दुनिया भर के हथियारों को पहुंचाते पहुंचाते यूक्रेन के पास pakistan ने भी वेपन पहुंचाए थे। इसकी वजह से तीन सौ चौंसठ मिलियन डॉलर का pakistan को पैसा दिया गया कि भाई इतना धन तुम पकड़ो क्योंकि तुमको इस माध्यम से अपने वेपन बेचने का मौका मिला। चलो कोई बात नहीं, ये काम भी हो गया। pakistan के प्रधानमंत्री से पूछा क्या आपने वेपन बेचे? इन्होंने साफ साफ मना कर दिया, क्योंकि देखो वेपन डायरेक्ट नहीं बेचे जाते। मैं आपको एक बात बताता हूं, डार्क वेब है ना, यानी कि जैसे अपन लोग अभी इंटरनेट के दुनिया में हैं, इंटरनेट पे ही एक और वेब सर्विस है जिसको डार्क वेब बोला जाता है, हालांकि उस पर मत जाइएगा। वहां पर लेके मिसाइल से लेके ड्रग्स से लेके जो तरह की चीज आपको क्राइम के दुनिया में जानी जाती है वो सब बिकती हैं। तो बेचने वाले इन जैसे कुछ कार्टून ही तो होते होंगे ना। तो इन्होंने बकायदा डार्क वेब से नहीं, अमेरिका से सीधी सांठगांठ करके यूक्रेन को वेपन बेचे थे। दुनिया में सामने खुलकर आ गया था, वेपन्स के ऊपर नाम तक मेड इन pakistan के लिखे हुए आ गए थे। अब इजराइल हमास वॉर चल रहा है, वॉर के अंदर इनके यहां रखा हथियारों का जखीरा जो कहीं काम नहीं आ रहा है, उसके बिकने की खबर निकलकर आई। अब सवाल बड़ा बना, कहां पर मिले, कैसे पहुंचे? तो अब जरा एक बार के लिए इस मैप को समझने का प्रयास करते हैं। देखो इस मैप में आपको देश पहचानना है अपने लिए तो सबसे ज्यादा जरूरी इजराइल है, ये रहा इजराइल, ठीक है। <laughs> <clears throat> यहां पर बैठा हुआ है, ये रहा pakistan, क्लियर, यहां इजराइल और ये हो गया pakistan. अच्छा, अब एक चीज को समझना, इसके सामने जो ये समुद्र है ना, इसको कहते हैं भूमध्य सागर, मेडिटेरेनियन सी। मेडिटेरेनियन सी में एक डॉट जैसा देश है जिसका नाम है साइप्रस। कहानी साइप्रस से होकर शुरू होती है। कैसे? तो अब मैं थोड़ा साइप्रस को जूम करके दिखाता हूं। देखो, ये रहा गिटार जैसी संरचना में बना हुआ साइप्रस, ये रहा साइप्रस। कहां है ये? ये इजराइल के बिल्कुल सामने बैठा है, आप यूं समझ लो। यानी इजराइल से अगर आप पश्चिम की तरफ चलेंगे तो साइप्रस दिख जाएगा। अब साइप्रस की कहानी क्या है, अब उसको समझिएगा। देखो, आपको याद होगा तो साइप्रस पर हमने पहले भी कई सेशन किए हैं, उनमें हमने बताया है कि साइप्रस को लेकर तुर्की की और ग्रीस की बिल्कुल नहीं बनती है। ये अपने आप में एक कहानी है, अगर कभी मौका मिले तो जाकर Ankit Inspires India पर सुन लेना। फिलहाल के लिए साइप्रस का क्यों जिक्र है वो सुनिए। जानकार खुफिया लोगों ने जानकारी निकाली कि pakistan के कराची पोर्ट से एक हवाई जहाज उड़ता है, उड़कर के वो दुबई एयरपोर्ट पर उतरता है। देखो, पाकिस्तानी बड़ी संख्या में दुबई के अंदर आपको टैक्सी चलाते हुए, सफाई करते हुए, साजो सामान का काम करते हुए, बावर्ची बने हुए और इवन पॉकेट पिकिंग करते हुए, जेब कतरा करते हुए दिखाई पड़ जाएंगे। कहां पर? दुबई में। ये दुबई पहुंचकर ये समझते हैं कि बस अब हम pakistan से बाहर आ गए, अब हमें दुनिया नहीं पहचानेगी। कोई बात नहीं, इन्होंने अपने हवाई जहाज से पहले दुबई में सामान पहुंचाया। वही जहाज इनका सामान लेकर पहुंचता है बहरीन। मतलब बिल्कुल इस प्रकार से खेला खेला गया है कि किसी को यह डाउट ना हो जाए कि ये लोग चोरी कर रहे हैं। तो क्या हुआ, यहां से ये लोग पहुंचते हैं बहरीन। बहरीन भी एक गल्फ कंट्री है। बहरीन से निकलकर ये लोग पहुंचते हैं ओमान। ओमान से फिर इनका हवाई जहाज उड़ता है और पहुंचता है कायरो। ये पहुंच गया भाई साहब कायरो, इजिप्ट में। इसके बाद कायरो से उड़कर के जहाज पहुंचता है साइप्रस। साइप्रस में कहां पहुंचता है तो नाम है एक्रोतिरी बेस पर। अब ये एक्रोतिरी बेस क्या है? एक्रोतिरी बेस एक एयरफोर्स स्टेशन है। किसका है? यूके वालों का है। किसका है? यूके वालों का। ये रहे यूनाइटेड किंगडम वाले। इन यूनाइटेड किंगडम वालों ने साइप्रस में अपना एक एयरबेस बनाया हुआ है जिसका नाम क्या है? एक्रोतिरी बेस। एक्रोतिरी बेस पर है तो वो किसका? यूके वालों का, लेकिन उस पर फोर्स किसकी रहती है? तो अमेरिका वालों की रहती है। तो हवाई जहाज यहां से होते हुए एक्रोतिरी बेस पहुंचता है। यहां यूके के एयरबेस पर अमेरिकी फोर्सेस बैठी हुई हैं। यहां पर वो माल रिसीव होता है और माल रिसीव करके पहुंचा दिया जाता है सामने की सामने इजराइल को। यह बात निकलकर आई एक पीपल टॉक शो नामक एक ट्विटर हैंडल के माध्यम से, जिन्होंने इस पूरी बात का पूरा रूट जो है वो हवाई जहाज की यात्रा से रखा कि देखो इनका इक्विपमेंट लेकर बोइंग सी सत्रह ग्लोब मास्टर कुछ इस प्रकार से उड़ा था और होते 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 वो इस प्रकार से साइप्रस तक पहुंचा। हवाई जहाज को ट्रैक किया गया खुफिया लोगों के द्वारा, तो जानकारी मिली कि इन्होंने अपने जो शेल्स हैं वो इस प्रकार से, मिसाइल के जो गोले हैं, रॉकेट के जो गोले हैं, वो इस प्रकार से साइप्रस तक पहुंचा दिए। अब साइप्रस से आगे कौन लेकर जाएगा? अच्छा, इन सब बातों को जब मैं बता रहा हूं, आप में से कईयों के दिमाग में एक प्रश्न बनेगा, क्या फर्जी बातें करते हो सर, इजराइल के पास तो खुद के पास ही खूब सारा वेपन है, उसको pakistan की क्या जरूरत? बहुत सही सवाल है। दूसरा, सर अमेरिका के पास भी इतने वेपन है कि वो दूसरे से क्यों खरीदेगा? यूक्रेन का मामला हो या इजराइल का मामला, उसे दूसरे से खरीदने की क्या जरूरत है? बहुत सही सवाल पूछ रहे हैं आप। दोनों का पहले आंसर जान लेते हैं। इजराइल के पास कितना भी वेपन क्यों ना हो, लेकिन कोई भी देश अपने युद्ध को 45-50 दिन तक चलाने के वेपन नहीं बचा कर रखता है। कोई सा भी बड़ा देश जब युद्ध में उतरता है तो उसका एक निश्चित सीमा होती है, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर वेपन बना भी रखे होते हैं तो एक टाइप के वेपन्स की आवश्यकता कितनी पड़ेगी आप ये कम समय में अपेक्षा नहीं कर सकते। वैसे भी हमास ने कोई कहकर हमला नहीं किया था, अनप्लान्ड हमला था। बिल्कुल वैसे ही जैसे रशिया यूक्रेन जब कंफ्लिक्ट हुआ तो कोई प्लानिंग के साथ नहीं हुआ था, दो साल तक खिंच जाएगा, दूसरा साल होने जा रहा है, किसे पता था यूक्रेन के पास इतना वेपन थोड़ी हो सकता था। अब तीसरा सवाल, अमेरिका खुद क्यों नहीं दे देता? एक बात बताओ, अमेरिका इतना ही सक्षम है तो इंडिया से इतना ज्यादा इंपोर्ट क्यों करता है, या फिर चाइना से इतना सारा इंपोर्ट सामान क्यों करता है? उसके तो खुद ही इतना सक्षम है, सब कुछ बना सकता है वो, उसे इंडिया की क्या आवश्यकता है? अरे भैया, हम लोग सस्ते माल बेचने वाले देश हैं, इनको सस्ते का माल चाहिए होता है। सस्ते में अगर कोई माल मिल जाए, कोई मिसाइल का पटाखा मिल जाए, तो उसे खुद से क्यों खर्च करना? अमेरिका उन चीजों में पैसे इन्वेस्ट करता है जो कि दुनिया में अपने आप में एक नमूना सिद्ध हो। इन छोटी मोटी चीजों पे पैसा खर्च उसको नहीं करना है। हवाई जहाज बनाएगा एफ थर्टी फाइव लेवल के, चंद्रयान से ऊपर के लेवल के पहुंचाने के फाइटर जेट्स, अलग लेवल की चीजें बनाता है वो। इन चीजों में उसे नहीं पड़ना। बोले गरीबों का मामला गरीब नहीं मट लें, ये उस लेवल पे सोचता है, ठीक है। अच्छा, तो ऐसी स्थिति में जब ये बात निकल के आई कि इसने 155 एमएम की शेल इजराइल को बेची है, तो भाई साहब ये जानकारी कुछ इस प्रकार की तस्वीरों के माध्यम से निकल कर आई कि ये इजराइल को भेज रहा है। इजराइल को भेजने का तरीका क्या रखा, तो देख लो, ये रहा साइप्रस। साइप्रस के दक्षिणी हिस्से पर, जो कि ग्रीस समर्थित क्षेत्र है, इसके दक्षिण में ये जो ब्लैक कलर का आप देख रहे हैं, इसी का नाम एक्रोतिरी एयरबेस है, जिसका पूरी तरह से कमांड सेंटर यूके के पास है, कब्जा यूके के पास है, लेकिन इस पर रहती कौन है? अमेरिकी फोर्सेस रहती हैं। तो कहने का मतलब यह हुआ, साइप्रस तक माल पहुंचा दिया pakistan वालों ने। यूएस की मिलिट्री सीक्रेटली सप्लाई कर रही है वेपन्स को इजराइल से इजराइल तक using UK base on Cyprus. अब आप ये खबर 17 नवंबर की देख सकते हैं। कोई भी बात बिना सबूत के आपके सामने नहीं है, ये आपके सामने सारी की सारी न्यूज है जो कहीं ना कहीं चल रही है। मतलब आप सोचिए, यहां तक माल पहुंचा, यहां के बाद में माल कैसे पहुंच रहा है, तो यह खबर निकल कर आती है कि यूएस की मिलिट्री जो है वो साइप्रस से होकर इजराइल के लिए सामान बेच रही है। यहां पर आप देख सकते, बेच नहीं रही है, वो मदद करने के लिए भेज रही है। तो क्लियर हो गया, यहां से होकर के इजराइल तक माल पहुंचाया जा रहा है। ये बातें यहां पर मैप के माध्यम से, ग्लोब मास्टर के माध्यम से आप क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, तो US is quietly sending Israel more ammunition and missile, ये बात निकल कर आ गई। क्या अमेरिका वाले इसका समर्थन करते हैं? ये एक बहुत बड़ा कारण है। असल मायने में अब अमेरिका पर एक मोरल प्रेशर है, किस बात का? कि वो अपने देश से ना तो सहायता के पैसे रिलीज कर सकता, ना ही वेपन्स के जहाज भेज सकता। उसके ऊपर अंतर्राष्ट्रीय रूप से दबाव यह पड़ने लगा है कि तुम दुनिया में युद्ध भड़का रहे हो और विशेष रूप से जो फिलिस्तीन का गाजा पट्टी वाला हिस्सा है उस पर तुम्हारी शह से ही इजराइल हमले कर रहा है। ऐसी स्थिति में यह अपनी तरफ से ना करते हुए दूसरों के हाथ से, दूसरों के कंधे पर रखकर बंदूक चला रहा है। उम्मीद है यहां तक की बात समझ में आ गई होगी। ये बातें मैंने आपको पूरी तरह से समझा दी। अब इसका मतलब क्या निकाला जाए, तो देखो साहब, वो पाकिस्तान जो कस्में खाता था कि भाई वो किसी भी प्रकार से इजराइल को मान्यता नहीं देगा, उसके पहले भी एक्सेप्टेंस के पत्र आ चुके हैं। क्या इमरान खान जब सत्ता में हुआ करते थे, 2020 की बात है, तब भी इन्होंने स्वीकार किया था कि इनके ऊपर प्रेशर डाला जाता है कि ये इजराइल को एक कंट्री के रूप में मान्यता दें। ये बेचारे चले गए हवालात की सैर खाने के लिए। फिर ये भैया जी आए, यहां पर शहबाज शरीफ भी आकर के वही चीज किए जो कि अमेरिका इनसे चाहता था। US helped Pakistan get IMF bailout with secret arm deal for Ukraine, leaked document reveal. अब आप इधर देखिए, 17 सितंबर की खबर है। हमने अपने यहां पे हालांकि सेशंस किए थे, आपको बताया भी था कि पाकिस्तान को आईएमएफ की मदद मिली ही इस आधार पर है जब पाकिस्तान अपने यहां पे पड़े हुए वेपन्स को यूक्रेन को सौंपेगा तब जाके उसे आईएमएफ का लोन मिलेगा। इसी कारण से मुझे एक पंक्ति याद आती है जो मैं अक्सर कहता हूं आपसे कि पाकिस्तान के नेता संसद में उठ उठ के कहते हैं कि हमने परमाणु बम कोई दिखाने के लिए थोड़ी रखा है। तो फिर लोगों को समझ में आया कि ये कहना ये चाहते हैं, अरे कम से कम इन्हीं के बदले कर्जा दे दो। तो अमेरिका ने इनके वही वेपन खरीद खरीद के इनको पैसा दे दिया कि लो पकड़ो और इस पैसे से तुम अपना घर चलाओ, ठीक है ना। तो कैश स्ट्रैप्ड पाकिस्तान ने लगभग तीन मिलियन डॉलर के यूक्रेन को वेपन बेचे थे, ऐसा रिपोर्ट्स का कहना है जो कि छप चुकी हैं। उम्मीद है यह बात क्लियर हो गई होगी। जहां तक बात हो इस समय इजराइल को वेपन बेचने की, तो यहां देख सकते हैं पाकिस्तान आईएमएफ का फिर से लोन चाहता है और ऐसी स्थिति में उसे आईएमएफ का मानना है 25 बिलियन डॉलर की आवश्यकता है, जिसके लिए उसको लोन के रूप में वेपन बेचने पड़ सकते हैं, ठीक है ना। तो अभी रिसेंटली न्यूज निकल कर आती है कि आईएमएफ ने pakistan के लेवल पर स्टाफ लेवल एग्रीमेंट कर लिया है। नौ महीने से जो चीज अटकी हुई थी, संभव है आईएमएफ की तरफ से pakistan को कोई ना कोई लोन दे दिया जाए। अब सवाल यह है, pakistan ऐसा स्टैंड ले लेगा तो अरब और मुस्लिम लीडर क्या रिएक्शन देंगे? देखिए, रिएक्शन तो उनके बड़े खतरनाक होंगे, क्योंकि वो ये मानते हैं, अरब वर्ल्ड के देश और मुस्लिम वर्ल्ड के देश ये मानते हैं कि पश्चिमी देशों के कारण गाजा के ऊपर मिसाइल हमले हुए हैं। ऐसी स्थिति में pakistan की वैसे तो कोई पूछ नहीं है, लेकिन ये जिस प्रकार से जाकर पंच बन के बैठता है वहां पर इसे इंसल्ट का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन इसके साथ साथ तुर्की अभी तक बड़ी सख्ती दिखा रहा है। इतना तक तुर्की ने कह दिया है कि गाजा पट्टी पर जो भी नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करने के लिए वो खुद गाजा पट्टी पे मकानों का दोबारा निर्माण करवाएंगे जब सीज फायर हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि दुनिया की तरफ से गाजा को फिर से बहुत सारा चंदा आएगा, लेकिन गाजा में जो हाल हो रखे हैं इजराइल के द्वारा वो सबके सामने विदित हैं। तो उम्मीद है pakistan की स्थिति क्लियर हो गई होगी, पैसे के लिए इसके हालात समझ में आ गए होंगे, इजराइल के मुद्दे पर इसका ना बोलने का बड़ा कारण समझ में आ गया होगा। बाकी इस विषय पर आपकी क्या राय है आप कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। टेलीग्राम, ट्विटर सब जगह पर हम उपलब्ध हैं, आप अपनी राय वहां पर रख सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें और हां, कोडिंग इन्वेडर पर कूपन कोड AII30 लगाना ना भूलें, क्योंकि यहां से पढ़कर अगर आपको इतना अच्छा जॉब मिलता है और अगर आपको सॉफ्टवेयर नहीं भी आते हैं तो आप इस काम को कर सकते हैं। 100% ये जॉब असिस्टेंस आपको देते हैं, 300 से ज्यादा कंपनियों में आपके लिए बातचीत करवाकर आपको जॉब दिलाने का प्रयास करते हैं। लिंक कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फिलहाल के लिए इतना ही। Use my coupon code AII30 to get 30% discount on fees. Thank you.